लॉकडाउन में जन्म लेने वाले बच्चों की पहचान धोनी की दो हज़ार उन्नीस की सेमीफाइनल की तस्वीर है, जो वो हर जगह चिपकाते रहते हैं। जब भारत को आखिरी दस बॉल में जीत के लिए पच्चीस रनों की जरूरत थी और धोनी का रनआउट होना उनके लिए एक अटूट सच बन गया। उन बच्चों को लगता है कि वह मैच धोनी के कारण हारे, पर सच्चाई कुछ और ही कहती है। आइए उस दिन के भारतीय बल्लेबाजी के आंकड़ों पर एक नजर डालते हैं। के एल राहुल के सात बॉल पर एक रन, रोहित शर्मा के चार बॉल पर एक रन, विराट कोहली के छह बॉल पर एक रन, ऋषभ पंत के छप्पन बॉल पर बत्तीस रन, दिनेश कार्तिक के पच्चीस बॉल पर छह रन, हार्दिक पांड्या के बासठ बॉल पर बत्तीस रन। ये स्कोरबोर्ड बताता है कि धोनी के क्रीज पर आने से पहले ही भारतीय टीम की हार तय थी। Cricket की दुनिया में कभी-कभी किसी खिलाड़ी का दिन होता है और उस दिन जडेजा का दिन था। जडेजा के बैट पर उस दिन बॉल अच्छे से आ रही थी। अब बात करें धोनी की बैटिंग की, तो उन्होंने बहत्तर गेंदों में पचास रन बनाए थे। अगर धोनी भी शुरुआती बल्लेबाजों की तरह जल्दी आउट हो जाते तो जडेजा और धोनी की वो शानदार साझेदारी नहीं होती और भारतीय टीम शायद सौ रनों से भी मैच हार जाती। Cricket के एक सच्चे प्रशंसक के रूप में यह विचार करना महत्वपूर्ण है कि अगर गुप्टिल का वो असाधारण थ्रो सीधे विकेटों पर नहीं लगता तो क्या धोनी उस दिन मैच नहीं जीता देते? अगर आपको लगता है कि नहीं, तो आप में और युवराज सिंह के पिता में कोई फर्क नहीं है, क्योंकि आपको धोनी फोबिया है और इसका इलाज नहीं है। धोनी के चौके छक्कों पर जलते रहिए, क्योंकि जिस देश की आधी आबादी धोनी की फैन है, जिस देश में धोनी के प्रति लोग पागल हैं, उस देश में कुछ घटिया लोगों के होने से कोई फर्क नहीं पड़ता।